Hello friends, welcome to Studyguru Pathshala. मैं हूं विलास और आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे Translation को। ये Translation होगा Hindi to English। इसके पहले के सारी वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा ताकि आप सभी तरह के Hindi to English और English टू Hindi दोनों ही तरह के ट्रांसलेशंस को कर पाओ। और जो भी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइजेज हैं वो सब मैं यहाँ पर करा दूंगा आपको, ताकि आपको एग्जाम में किस तरह का भी किसी भी तरह का पैसेज मिले उसको आप इजीली ट्रांसलेट कर सको।
और इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स आप इन बुक्स को ले सकते हो जो आपको Essay Letter और Translation के लिए मिल जाएगी। 100 प्लस यहाँ पे आपको एसेज मिल जाएंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट और करंट सारे जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो सब इंक्लूडेड है इनमें। साथ ही साथ Letter की भी 40 प्लस यहाँ पे एक्सरसाइज आपको मिल जाएंगी प्रैक्टिस करने के लिए, तो उनको आप प्रैक्टिस कर सकते हो। साथ ही साथ 50 प्लस यहाँ पे आपको Translation की एक्सरसाइज मिल जाएंगी और ग्रामर का पोर्शन भी इनमें कवर किया गया, तो ग्रामर का जो इंपॉर्टेंट सेक्शन है उसको भी यहाँ से आप कवर कर सकते हो। राइट फ्रेंड्स, और आपको विद इन वर्ड लिमिट सारे के सारे टॉपिक्स मिलेंगे और लोएस्ट कॉस्ट में आपको बुक्स मिल जाएंगे। एडिशनल 30% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया गया है, वहां से जाके आप डिस्काउंटेड रेट्स पे इन बुक्स को ले सकते हो और अपनी तैयारी को और भी बेहतर तरीके से कर सकते हो। राइट फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को।
तो दोस्तों जैसे कि पहली लाइन है, जब आप प्रकृति की सुंदरता के बारे में सोचते हैं तो पहली बात क्या होती है? हरियाली, सही है, लेकिन प्रकृति की सुंदरता हरियाली से कहीं अधिक है। ठीक है, तो अब इसको कैसे ट्रांसलेट करेंगे कि जब पहली बार हम सोचते हैं प्रकृति के बारे में तो इसकी हरियाली ही हमें बेसिकली हमारे मन में आती है। तो इसको कैसे लिखना है, what is the first thing that comes to our mind, ठीक है, that comes to mind when you think about the beauty of nature. ठीक है, ग्रीनरी, ग्रीनरी बोलते हैं हरियाली को, सही है कि जगह लिख सकते हैं हम लोग राइट। ठीक है, तो इस तरह से आप इसको फॉर्मेट आपको ध्यान रखना है, जिस तरह से आपको Hindi में दिया होगा कॉमा लगा के इन्वर्टेड कॉमा या फिर जो भी आपको यहाँ पर जो है क्वेश्चन मार्क वगैरह लगे हैं वैसे ही आपको यहाँ पे भी लगाना होगा। राइट। अब उसके बाद देखो, लेकिन प्रकृति की सुंदरता हरियाली से कहीं अधिक है। ठीक है, तो इसको कैसे करोगे, बट, लेकिन के लिए आप लगाओगे यहाँ पर but the beauty of nature is more than the greenery. ठीक है, यानी जो ब्यूटी है नेचर की वो ग्रीनरी से कहीं ज़्यादा है। ठीक है, सुंदरता जो है हरियाली से और भी अधिक है। राइट, तो इस तरह से सिंपल वे में आप ट्रांसलेट कर सकते हो इस, इस लाइन को। आगे बढ़ते हैं, अगला आपको दिया हुआ है कि आप जो कुछ भी महसूस करते और चारों ओर देखते हैं, जिसमें पर्वत, वन, नदियां, पक्षी, पौधे, पशु, वायु आदि शामिल है, ये सभी प्रकृति की सुंदरता का एक हिस्सा है। ठीक है, तो अब इसको कैसे ट्रांसलेट करेंगे, तो यहाँ पर शुरुआत करोगे आप जो कुछ भी महसूस करते हो और चारों तरफ देखते हैं, इससे शुरुआत करेंगे कि everything you feel and see around. ठीक है, अराउंड मतलब चारों तरफ, तो जो कुछ भी हम चारों तरफ देखते या फील करते हैं, इंक्लूडिंग अब कौन कौन सी चीज़ें जिसमें शामिल हैं, पर्वत, वन, नदियाँ, तो including mountains, forest, rivers, birds, plants, animals, air etcetera. ये जितनी चीज़ें यहाँ पे लिखी है उतनी चीज़ें आपको यहाँ पे भी लिखनी है।
और आदि के लिए हम लोग लगाएंगे एक्सेट्रा, ठीक है। तो ये सभी क्या है, शामिल हैं। तो ऑल आर अ पार्ट, ये सभी जो है इंक्लूड करते हैं, इस इंक्लूडिंग करके लिखा है, मतलब ये सभी इसके अंतर्गत शामिल हैं, ठीक है। इसके बाद देखो ये सभी प्रकृति की सुंदरता का एक हिस्सा है, तो are all a part of the beauty of nature, ठीक है। All are the part of the beauty of nature, यानी नेचर की ब्यूटी का ये सभी क्या एक हिस्सा है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको आसानी से ट्रांसलेट कर सकते हो और आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। थोड़ा सा यहाँ पर मैंने लेवल इसका बढ़ाया है, जैसे जैसे आप पैसेज करते जाओगे वैसे वैसे आपका लेवल बढ़ता जाएगा, ताकि आप थोड़े से टफ जो है Translation है उनको भी कर पाओ आसानी से, राइट दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। प्रकृति दुनिया के सभी जीवित प्राणियों की जीवनदायिनी है, ठीक है। अब इसको कैसे लिखेंगे कि nature is the life blood, जीवनदायिनी के लिए हम लोग शब्द यूज करेंगे लाइफ ब्लड, ठीक है। तो नेचर क्या है, nature is the life blood of all living creatures in the world, ठीक है। जितने भी प्राणी हैं, जीवित प्राणियों के लिए हम लोग लिखेंगे लिविंग क्रीचर्स, ठीक है। पूरी दुनिया प्रकृति जो है दुनिया के लिए, लेकिन दुनिया के सभी जीव जीवित प्राणियों के, दुनिया की बात हो रही है तो इन द वर्ल्ड, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर आप लिख सकते हो। इसके बाद देखते हैं दोस्तों आगे, प्रकृति हमें हर चीज जैसे भोजन, पानी, आश्रय आदि प्रदान करती है जिसकी हमें आवश्यकता है ताकि हम लंबे समय तक जीवित रह सकें, ठीक है। अब इसको कैसे करना है देखो, अब हमें प्रकृति के माध्यम से क्या क्या चीज़ें, भोजन, पानी, आश्रय सब मिल रहा है, तो ये आप लिखोगे nature provides us everything like food, water, shelter etcetera which we need to survive in long run, ठीक है। यानी कि जो लॉन्ग रन में लंबे समय तक हमें जीवित रह सकें, इसलिए हमें जो भी चीज़ें चाहिए वो सभी हमें नेचर प्रोवाइड कर रहा है, राइट। तो इस तरह से इसको आप सिंपल वे में ट्रांसलेट कर सकते हो। आगे दोस्तों बढ़ते हैं, हम मनुष्य भी प्रकृति का एक हिस्सा हैं, लेकिन हम प्रकृति से खुद को अलग करते हैं और उन चीज़ों को करते हैं जो प्रकृति को नुकसान पहुंचा सकती हैं, ठीक है। यानी कि हमारा बेसिकली हमारी जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो कौन सी, उनमें ज़्यादातर ऐसी ऐसे काम होते हैं, ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि प्रकृति को नुकसान पहुंचा रही होती हैं, राइट। तो यहाँ पर आप बता सकते हो उसके रिगार्डिंग। तो अब देखो इसको कैसे ट्रांसलेट करेंगे कि हम, हम यानी कि वी, मनुष्य भी प्रकृति का एक हिस्सा है, तो we humans are also a part of nature, यानी हम सभी क्या है, नेचर का एक हिस्सा है, नेचर का एक पार्ट है, लेकिन हम प्रकृति से खुद को अलग करते हैं। अब ये इसके लिए कैसे बनाओगे, बट, लेकिन लिखा है, लेकिन के लिए बट लगाएंगे। We distinguish our self from nature, ठीक है, अपने आप को डिस्टिंग्विश करते हैं यानी अलग करते हैं, राइट।
और उन चीज़ों को करते हैं। एंड डू द थिंग्स, उन चीज़ों को करने का मतलब do the things which may harm the nature, यानी जो प्रकृति को नुकसान पहुंचा सकती है, राइट। तो इस तरह से इसको आप सिंपल वे में ट्रांसलेट कर सकते हो और आई होप आप लोग को समझ में आ रहा होगा, राइट दोस्तों। आगे दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं, प्रकृति और उसके संसाधनों का सम्मान करें, इसके प्रति कुछ दया दिखाएं, प्रकृति की रक्षा करना मनुष्य का दायित्व है। ठीक है, अब इसको कैसे ट्रांसलेट करोगे? अब यहाँ पर देखो, पृथ्वी और उसके संसाधनों का सम्मान करें, पहले इतना ट्रांसलेट करना होगा। तो रिस्पेक्ट, सम्मान करने का मतलब respect, respect nature and its resources. तो नेचर है उसके संसाधनों का और प्रकृति का, दोनों का हमें सम्मान करना चाहिए, राइट। इसके प्रति कुछ दया दिखाएं, यानी show mercy, show some compassion towards it. और आप मर्सी भी टर्म यूज कर सकते हो, उसका मतलब भी दया होता है। तो शो सम मर्सी या फिर कंपैशन टूवर्ड्स इट, इस तरह से आप इसको ट्रांसलेट करोगे। इसके बाद देखो, प्रकृति की रक्षा करना मनुष्य का दायित्व है, तो it is the responsibility of a human being to protect nature, यानी प्रकृति की रक्षा करना जो है वो मनुष्य का दायित्व होता है। ठीक है, तो इस तरह से इसको आप सिंपल वे में ट्रांसलेट कर सकते हो और आई होप आप लोग समझ पाए होंगे कैसे इसको आपको ट्रांसलेट करना है एग्जाम में। ठीक है, तो इस तरह का अगर कोई पैसेज आता है तो उसको आप सिंपली ट्रांसलेट कर पाओगे, राइट दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अगर हम आने वाली पीढ़ियों को एक अच्छा प्राकृतिक वातावरण प्रदान करना चाहते हैं तो हमें प्रकृति का कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। ठीक है, यानी जो प्रकृति है उसको किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। ठीक है, तो अब इसको कैसे लिखेंगे कि अगर हम आने वाली पीढ़ी को एक अच्छा प्राकृतिक वातावरण प्रदान करना चाहते हैं तो, तो यहाँ पे कैसे लिखेंगे, देखो, we should refrain from doing any harm to nature. Refrain from का मतलब बचना, किसी काम को करने से बचना, उसको हम लोग रिफ्रेन फ्रॉम लिखते हैं। ठीक है, तो we should refrain from doing any harm to nature, यानी हमें नेचर को किसी भी तरह से बेसिकली हार्म या नुकसान पहुंचाने से बचना होगा। ठीक है, if we want to provide a good natural environment to the future generation, ठीक है, अगर हम फ्यूचर जनरेशन को एक अच्छा नेचुरल एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना चाहते हैं तो, राइट दोस्तों, तो इस तरह से इसको आप ट्रांसलेट कर सकते हो इस लाइन को, और आई होप आप लोग समझ पा रहे होंगे।
राइट फ्रेंड्स, और इसी तरह से आप लोग टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स और क्लासेस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा और कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, वहां से जाके आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करिएगा, इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों में, और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को अगर आप में से कोई नया है। राइट फ्रेंड्स, तो अभी के लिए इतना ही। नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.